Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे की न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में। देखो, आपको पता है कि रेलवे में इस बार वैकेंसीज का जो सिलसिला है वो बहुत ही यहाँ पर छात्रों को निराश कर रहा है, क्योंकि एएलपी और टेक्नीशियन में उसके बाद देखा, उसके बाद आरपीएफ को भी देखा जाए तो इतनी ज़्यादा बड़ी मात्रा में जो है यानी कि संख्या में वैकेंसीज देखने को नहीं मिल रही है। अब यहाँ पर मैं आपको तीन आरटीआई इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। देखो, रेलवे में जो कर्मचारियों की संख्या है, मतलब कि जो वैकेंट पोस्ट है, वो लगातार इंक्रीज हो रही है। इवन ये नंबर जो है हर महीने इंक्रीज हो रहा है। तीन आरटीआई आपको दिखाऊंगा, तीन अलग अलग मंथ की, यानी कि जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, इस तरह से तीन रेगुलर मंथ की आपको मैं आरटीआई दिखाऊंगा और आप लोग देखकर शॉक हो जाएंगे, क्योंकि इतनी ज़्यादा बड़ी संख्या में वैकेंट पोस्ट यहाँ पर है। उसके बावजूद भी यहाँ पर रेलवे में वैकेंसीज बहुत ही कम देखने को मिली। उसका रीज़न भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बिना स्किप के वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो देखिए, स्क्रीन पर आप लोग देख रहे हैं, सबसे पहला आरटीआई का रिप्लाई है। और मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो यहाँ पर डाटा है, यानी कि जो आरटीआई है, एक जनवरी 2024 तक का डाटा यहाँ पर इन्होंने दिया। देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, total number of vacant post of group C including level one in Indian railway as available in the office. और कितना डाटा दिया है, दो लाख चौंतीस हजार दो सौ इक्यावन, यानी कि रेलवे में केवल और केवल ग्रुप सी में, जिसमें आपका NTPC, group D, RRB JE, paramedical, ये सभी आते हैं। इनकी यहाँ पर दो लाख चौंतीस हजार दो सौ इक्यावन पोस्ट खाली है एक जनवरी 2024 तक। अब उसके बाद जो है दूसरी आरटीआई आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर ये जो आरटीआई है एक फरवरी 2024 की है, यानी कि एक महीने बाद की। और इन्होंने सेम यहाँ पर जो रिप्लाई दिया उसमें आप लोग देखेंगे total number of non gazetted post that is group C including level one. यहाँ पर भी बात केवल ग्रुप सी की हो रही है, जिसमें NTPC, ALP, technician, RRB JE, group D ये सब है। अब देखो कितना हो गया डाटा, दो लाख पैंतीस हजार आठ सौ साठ। अभी कितना था इससे पहले, दो लाख चौंतीस हजार दो सौ इक्यावन, और यहाँ पे हो चुका है दो लाख पैंतीस हजार आठ सौ साठ। एक महीने में इतना ये डाटा इंक्रीज हुआ है। अब उसके बाद देखिए तीसरा रिप्लाई, तीसरे रिप्लाई में इन्होंने जो डाटा दिया है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी सेम है, लेवल वन और ग्रुप सी का दो लाख छत्तीस हजार नौ सौ दो, और ये है आपका एक मार्च 2024 तक का। तो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले दो लाख चौंतीस हजार, फिर दो लाख पैंतीस हजार और यहाँ पर दो लाख छत्तीस हजार। हर महीने अगर एक एक हज़ार पोस्ट भी इंक्रीज हो रही है तो आप लोग देख लीजिए यहाँ पर बारह हज़ार पोस्ट पूरे साल में इंक्रीज होंगी, जबकि पूरे साल में रिक्रूटमेंट का प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगा। लेकिन सवाल यहाँ पर घूम फिर कर यही आता है कि जब इतनी बड़ी संख्या में सीट्स खाली हैं तो रेलवे वैकेंसी जारी क्यों नहीं कर रहा है। देखो, ये थोड़ा सा काला सच है, सुनने में आपको थोड़ा सा बुरा भी लगेगा, लेकिन ये कुछ हद तक बिल्कुल सही है, और वो है रेलवे का प्राइवेटाइजेशन।
यहाँ पर हालांकि दो लाख छत्तीस हज़ार एम्प्लॉयज़ की आवश्यकता है ग्रुप सी में, लेकिन उसको जो वैकेंसी निकाली जाएगी वही आठ दस बारह हज़ार इस तरह से निकाली जाएंगी, क्योंकि बाकी के जो एम्प्लॉय हैं वो यहाँ पर ठेके पर और प्राइवेट तरीके से रखे जा रहे हैं। ये बात आपको एक्सेप्ट करनी ही पड़ेगी। अब देखो एक लेटेस्ट यहाँ पर मैं आपको आर्टिकल भी दिखाता हूँ, तीन अप्रैल दो हज़ार चौबीस का आर्टिकल है, रेलवे वर्कशॉप में अट्ठाईस नॉन टेक्निकल पद घटाए। देखो पद घटाना भी दो तरीके से होता है, एक तो पोस्ट सरेंडर हो जाती है परमानेंटली, यानी कि कोई पद है उसकी आवश्यकता नहीं है तो उस पोस्ट को ही खत्म कर दिया जाता है कि भाई इसकी ना तो वैकेंसी प्राइवेट में निकलेगी ना सरकारी में निकलेगी। लेकिन एक दूसरे तरीके से पोस्ट खत्म होती है कि भाई हम इस पोस्ट को जो है सरकारी तरीके से तो हटा रहे हैं लेकिन प्राइवेट हम उससे काम करा लेंगे। अभी आप लोगों ने देखा कुछ दिन पहले एक आर्टिकल आया था जिसमें डेढ़ सौ प्राइवेट ट्रेनें तैयार हैं चलने के लिए और टोटल पाँच सौ ट्रेनों का जो है वो ब्लूप्रिंट तैयार कर रखा है कि आने वाले पाँच सात साल में जो है पाँच सौ प्राइवेट ट्रेन चलाई जाएंगी। तो देखो इस तरह से क्या है कि एम्प्लॉयज़ की आवश्यकता तो वही है, इवन आवश्यकता बढ़ रही है पहले से, क्योंकि ट्रेन ज़्यादा हो रही हैं, पटरियाँ ज़्यादा बढ़ रही हैं, उनकी मेंटेनेंस के लिए कर्मचारियों की आवश्यकता तो ज़्यादा है, लेकिन वैकेंसीज कम हो रही हैं। और वैकेंसीज कम हो रही है सिर्फ यहाँ पर वैकेंसी आने की टर्म्स में, यानी कि जो नई भर्ती निकलती है उसकी टर्म्स में अगर देखा जाए तो वैकेंसी कम हो रही है। वैसे वैकेंसीज बहुत है लेकिन वहां पर प्राइवेट एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, लगातार यहाँ पर प्राइवेटाइजेशन बढ़ता जा रहा है। इस कारण से इतनी बड़ी संख्या में सीट्स खाली होने के पर भी थोड़ी थोड़ी वैकेंसी निकाली जाती है, क्योंकि धीरे धीरे सरकारी कर्मचारियों को कम किया जाएगा और प्राइवेट कर्मचारियों को बढ़ाया जाएगा। यही कहीं ना कहीं रेलवे का एक आप लोग कह सकते हैं कि मैनिफेस्टो है या एक ब्लूप्रिंट है फ्यूचर के लिए। तो ये थोड़ी सी सच्चाई मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है। उम्मीद सिर्फ यही की जा सकती है कि जो फ्यूचर की वैकेंसी आएगी जैसे एनटीपीसी की, जेई की या फिर ग्रुप डी की, उसमें जो पद हैं वो थोड़े बहुत हमें इंक्रीज होकर देखने को मिले, क्योंकि यार देखो मैक्सिमम जो स्टूडेंट है, अगर सौ स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं तो चालीस से पचास स्टूडेंट केवल रेलवे की तैयारी करते हैं, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा वैकेंसीज आती थी, सभी का ध्यान इसी की तरफ रहता था कि ज़्यादा वैकेंसी आएंगी, एक एवरेज स्टूडेंट के भी सेलेक्ट होने के चांसेस रहेंगे। लेकिन यहाँ पर ये सपने चूर हो रहे हैं स्टूडेंट के, तो थोड़ा सा यहाँ पर स्टूडेंट को भी अपने आप को शिफ्ट करना पड़ेगा एसएससी बैंकिंग की तरफ, या फिर आपको जो है एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी अगर, अगर एक सीट आपको निकालनी है। बाकी आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।